दोस्तों nifty ने लगा दिया है 15,900 के आसपास का हाई और bank nifty ने तोड़ दिया है 35,000 का लेवल। अब इस सिचुएशन में क्या ये क्या ये ब्रेकआउट सस्टेन रहेगा या नहीं रहेगा, या ये ओनली डेड कैट बाउंस है? अगर आप सभी के मन में ये सब सवाल हैं तो आज की वीडियो में मैं ये सारे सवालों का उत्तर देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रभात कुमार और Prabhat Trading Service में स्वागत करता हूं। और आज की वीडियो बहुत ही लाजवाब, शानदार और धमाकेदार होने वाली है। मैं चाहूँगा आप इस वीडियो पे लाइक करना ना बोलें। आज के लाइक के एम को रखते हैं 2500 लाइक। दोस्तों हम आपके लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट कर रहे हैं। आपको पता है हम आपको लाइव मार्केट में इतना बढ़िया से बढ़िया ट्रेड देते हैं। तो देखो आप लोगों को एक तो काम करना पड़ेगा, मैं आपसे बात कर रहा हूं, आप लोगों को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की <laughs> वीडियो को। दोस्तों आइए हम समझते हैं पहले nifty कल के डेट में क्या कर सकता है, यानी इसके कल के डेट में इंपॉर्टेंट लेवल क्या हो सकते हैं। तो देखिए क्लियर कट हमने आपको बताया था कि आपको बाय करके चलना है। अब एक्चुअल में हुआ क्या, मार्केट ऊपर खुल गया और ऊपर खुलने के बाद वहीं का वहीं रह गया, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं एक बॉक्स पैटर्न में फंस चुका है मार्केट हमारा, ठीक है। तो कल हम एक काम करते हैं, फ्रेश अगर हमको बाय करके चलना है nifty में, तो हमारा nifty को बाय करके चलना है आपको फ्रेश 15,900 के ऊपर। आपने देखा केवल 100 पॉइंट का गुंजाइश रह गया है 16,000 क्या कहते हैं लेवल आने में, ठीक है। तो कल आपको फ्रेश बाय करके चलना है कितने के ऊपर, 15,900 के ऊपर। एसएल क्या रहेगा 15,870 का। टारगेट वन क्या रहेगा 15,950 का। सेकंड टारगेट वुड बी 15,990 का। ऑफ कोर्स आप फिफ्टीन आप आप 16,000 कह सकते हैं, ठीक है। आ, ये कल की रणनीति है, ठीक है। तो इसमें आप एक काम और कर सकते हैं, जैसे ही 15,900 का लेवल तोड़ता है, आप ऑप्शन में, मैं अगर बात करूं ऑप्शंस की, तो 15,900 का आप कॉल ऑप्शन उठा सकते हैं, ठीक है। ये आपको एक बढ़िया मौका दे देगा, राइट। आपको क्या करना है, वेट करना है, कैंडल सस्टेन होगा, सस्टेन होने के बाद आराम से ही ऊपर निकल जाएगा रॉकेट की तरह, ठीक है। ये है कल के लिए रणनीति, क्योंकि देखो आज क्या हुआ, आज बार बार एक रेजिस्टेंस फेस किया, एक रेजिस्टेंस फेस किया और नीचे सपोर्ट सपोर्ट फेस किया, सपोर्ट फेस किया, ठीक है। ये है कल की डेट में रणनीति फ्रेश बाय करने की। जैसे ही लेवल तोड़ेगा फॉर श्योर 16,000 का लेवल हमारे आने में देर नहीं लगेगी, ठीक है। ये तो हो गया फ्रेश बाय करने का। आप सुनिए, अब आप अब आपको डिप में कब बाय करके चलना। देखो पहला लेवल होगा 15,855 के आसपास का, ठीक है, 15,855 के आसपास का, यानी ये लेवल के आसपास आपको दिखता है बुलिश हैमर कैंडल देख के आप यहाँ पे बाय करके चल सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ें हैं। अब सुनिए, अब मान लीजिए ये लेवल तोड़ दे के, ये लेवल तोड़ के ये गैप फिल कर देता है आज वाला, क्योंकि आज वाला गैप फिल हुआ नहीं है, ट्राई किया है पहला अटेम्प्ट और दूसरा अटेम्प्ट, ठीक है। अगर ये लेवल आपका 15,850 का 855 का लेवल तोड़ देता है, ब्रेक कर देता है, तो ये पहुंच जाएगा कल, यानी फोर्टीन जून वाले डेट को, ठीक है, जो कि हमारा लेवल है 15,820 का, ठीक है। तो अगर ये लेवल टूटता है टूटता है तो 15,820 के आसपास आ जाएगा आपका निफ्टी। यहाँ भी आपको बाएं ऑन डिप की रणनीति रख के चलनी है। ये है हमारा कल के लिए व्यू। यहाँ पे आ जाएगा तो आप क्या करिएगा, 15,790 का एसएल रख के आप यहाँ पे बाय करके चल सकते हैं। फिर से फिर से क्या टारगेट होंगे, 15,860, 15,900 के, ठीक है। ये रणनीति है। तो बाय ऑन डिप की रणनीति मेरी बैंक मेरी निफ्टी में है, ठीक है। मैं सेल तभी करके चलूंगा निफ्टी में, सुनिए, हमको सेल तभी करके चलना है जब हमारा निफ्टी 15,820 के नीचे सेशन हो जाए। मैं क्यों कह रहा हूँ, देखो, क्योंकि अगर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, यहाँ पे आप क्लियर कट देख सकते हैं, ये देखो, ये रेजिस्टेंस था ना, ये जो रेजिस्टेंस होता है वो करंट सपोर्ट बन जाता है, ठीक है। तो 15,820 का लेवल अगर तोड़ता है ना, अगर अगर तोड़ता तो ही हम इसको सेल करके चलेंगे। अगर ऐसा होगा तो मैं टेलीग्राम में आपको ये सब अपडेट कर दूंगा। ये है कल के लिए रणनीति निफ्टी में। तो बिल्कुल अब देखते हैं इस रेंज का कहाँ ब्लास्ट होता है। जहाँ भी ब्लास्ट होगा एक तगड़ी मूवमेंट हमें देखने को मिलेगी। Basically dip buy buy on dip करके चलना है। अगर ऊपर तोड़ेगा तो फॉर श्योर हमको एक भयंकर मूवमेंट देखने को मिलेगी। हमारी जो analysis है वो काफ़ी हद तक ठीक हो रही है, because हम आपको ट्राई कर रहे हैं बताने का कि देखो भाई निफ्टी को बाय करके चलो, बाय करके चलो, ठीक है। और ये जो हैमर था, ये हैमर का देखो ब्रेकआउट हो चुका है, इस रेंज का ब्रेकआउट हो चुका है। ये रेंज अब आज ये एक काइंड ऑफ डोजी कैंडल बना के जा रहा है, यानी कल हो सकता है, कल या परसों एक बढ़िया मोमेंटम आ जाए सौ से सवा सौ पॉइंट की, ठीक है। आ, हो सकता है अस्सी पॉइंट की मूवमेंट आ जाए, तो मतलब मोटा मोटी एक बढ़िया मोमेंटम हमको देखने को मिल सकता है आने वाले अपकमिंग डेज में। जानते हैं bank nifty का व्यू। दोस्तों bank nifty बहुत बढ़िया चला, हमने आपको क्लियर कट आपको बताया था कि भाई देखो पैंतीस हज़ार के सस्टेन करता है bank nifty तो क्लियर कट आप बाय कर लेना। पैंतीस हज़ार का call put call option और चौंतीस हज़ार नौ सौ का हमने आपको ऑप्शन कॉल ऑप्शन भी आपको दिया था। I hope आपने प्रॉफिट किया होगा। दोस्तों कमेंट में जरूर लिख के बताइए कि आपने पैंतीस हज़ार के कॉल ऑप्शन में कितना बढ़िया प्रॉफिट किया, राइट। तो अभी सुनिए, अब कल के डेट में हमको बाय करके चलना है। देखिए बेसिकली हुआ क्या है, let let me show you. देखो ये रेजिस्टेंस था हमारा कल का, ये इधर रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये तोड़ दिया इसने, ठीक है। Now it is making again a resistance, ठीक है। अगर मैं आपको देखो 10 मिनट के चार्ट पर दिखाऊं तो देखो अब कल के डेट में फ्रेश आपको बाय कर कब करके चलना है। देखो कल के डेट में आपको फ्रेश बाय करके चलना है। इसके ऊपर ये आपका लेवल कितना है, आपका लेवल है thirty five thousand three hundred का, ठीक है। तो यहाँ लिखता हूँ मैं आपको फ्रेश बाय करके चलना है thirty five thousand three hundred का। एसएल क्या रहेगा thirty five thousand two hundred thirty का। फर्स्ट टारगेट रहेगा आपका thirty five thousand five hundred का। सेकंड टारगेट रहेगा आपका thirty five thousand 650 का। दोस्तों ये आप देख रहे हैं धीरे धीरे bank nifty ऊपर निकल रहा है। मैंने क्या बताया था, <laughs> अगर bank nifty पैंतीस हज़ार के ऊपर निकलता है ना तो मस्त हमको 300 से 400 पॉइंट की रैली हमें देखने को मिलेगी। आज हमको एग्जैक्टली वही देखने को मिली। तो ये रेंज बन चुका है, रेंज के ऊपर सस्टेन करेगा, आप तुरंत बाय करिएगा। अच्छा, ऑप्शंस की अगर हम बात करें, हमने आपको पैंतीस हज़ार का कॉल ऑप्शन भी आपको बाय करने को बोला था, उसमें कैसा रहा मेरे को जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अच्छा, आप ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन में आप पैंतीस हज़ार या तो तीन सौ का कॉल ऑप्शन बाय कर लीजिए, या तो पैंतीस हज़ार या तो thirty five thousand two hundred का आप कॉल ऑप्शन बाय करके चल सकते हैं। दोनों में आपको बाय करके चलना है, बढ़िया मोमेंटम हमको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये है दोस्तों, मैं आपको call call option put option write करने का नहीं देता हूँ, because नए लोगों के पास, बिगनर लोगों के पास इतना कैपिटल नहीं होता कि वो राइट कर सके, और वहाँ पे अनलिमिटेड रिस्क भी होती है, ठीक है। तो ये है कल के कल के डेट में फ्रेश बाइंग की रणनीति। अब सुनिए, अब आपको डिप में बाय कब करके चलना है? ऑफ कोर्स आपको डिप में पैंतीस हज़ार के आसपास, ठीक है। अगर आपको डिप में भी बाय करके चलना है तो थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास अगर आपको डिप मिलता है किसी वजह से तो आपको बाय बाय करके चलना है, ठीक है। ये रणनीति है, ओके। या तो हो सकता है पैंतीस हज़ार एक सौ बीस के आसपास भी आ जाए तो, तो भी तो भी यहाँ से बाउंस कर जाए, कितना thirty five thousand one twenty के आसपास भी अगर आ जाए तो भी यहाँ पे आपको बाय करके चलना है। तो ये है कल के लिए bank nifty में रणनीति। और अगर मैं आपको देखो डेली का चार्ट दिखाऊं bank nifty का, तो देखो डेली के चार्ट पे हम बिल्कुल सही सही जा रहे हैं। ये देखो, ये ये आपने I hope ये देखा होगा, मैंने आपको कल दिखाने का प्रयास किया किया था। देखो ऐसे रेंज बना था, ऊपर गया था, सेम ऐसी रेंज बना है, ऊपर जाना रेडी हो चुका है, ऊपर जाना का रेडी हो चुका है। तो अब रेडी हो जाइए छत्तीस हज़ार के लेवल के लिए bank nifty में, ठीक है। हम ट्राई कर रहे हैं आपको एक एक पॉइंट समझाने का। दोस्तों इस प्रकार का क्वालिटी कंटेंट कहीं और नहीं मिलेगा। मैंने मैंने कल आपको फिर से बोला था, मैं हर बार बोल रहा हूँ कि देखो bank nifty nifty को आप बाय करते रहिए, करते रहिए, क्योंकि अभी मोमेंटम बहुत ज़्यादा अभी आने वाला है, ठीक है। bank nifty तो अभी बहुत मोमेंटम दिखाने वाला है। तो हमारा जो डेली के चार्ट है ना, डेली के चार्ट पे क्लियर कट हमको ब्रेकआउट मिल चुका है, काइंड ऑफ ये आ, क्या कहते हैं हैमर का, जो कि हमको प्रेशर दिया है नीचे से बाइंग साइड का, और ये भी इसने आराम से ब्रेकआउट दे ही दिया है, ठीक है। तो कल हमें बाय करके चलना है फॉर श्योर। दोस्तों हम देखो bank nifty में सेल तभी करके चलेंगे जब हमारा bank nifty thirty five thousand के नीचे निकलेगा, ठीक है। हमको सेल बिलो करके चलना है थर्टी फाइव थाउजेंड के नीचे। अगर ऐसा होता है तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। बाकी ट्राई करना है, जब तक थर्टी फाइव थाउजेंड के ऊपर रहेगा तब तक आपको बाय करके चलना है। बेसिकली थर्टी फाइव थाउजेंड क्या है, यही वो लेवल है जिस जिसके लेवल के ऊपर आज ये सस्टेन होके ये अच्छी रैली दिखा रहा है, ठीक है। तो आप रेडी हो जाइए, कल एक और बढ़िया मोमेंट हम, हमको मिलने वाला है, ठीक है। अच्छा, सेलिंग हमको एक्सेप्शनल केस में करनी है अगर हमको दिखता है तो, ठीक है, और दिखेगा तो मैं आपको वहाँ पे अपडेट कर दूंगा फॉर श्योर। दोस्तों हम जान चुके हैं इन डेप्थ nifty और bank nifty के analysis, वो भी ऑप्शंस के साथ कि आपको कौन से कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन लेने चाहिए, ठीक है।
I hope आप सभी ने आनंद लिया होगा। चलिए जानते हैं अब अपने stocks के बारे में। जो हमारा पहला stock है उसका नाम है मैरिको। मैरिको को बाय करके चलना है। देखो हुआ क्या है बेसिकली, मैरिको में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैरिको ने ब्रेकआउट दे दिया है। देख सकते हैं आप ये लेवल का, ये बेसिकली देखो यहाँ पे ऊपर गया था, ब्रेकआउट दिया था। ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे जो बड़े लोग थे यहाँ पे देखो होल्ड करवा रहे थे, क्यों? ताकि वो रिटेलर नहीं ले पाए। लेकिन क्या हुआ, यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दे दिया है, राइट। इसका मतलब अब आपको बाय करके चलना है। आप सुनिए, अब बाय भी ऐसे नहीं करके चलना है, आपको 10 मिनट के चार्ट पे आ जाना है, ठीक है। तो अब कल, कल के डेट में हमको बाय करके चलना है इसके ऊपर। ये, ये आपको क्या दिख रहा है, देखो रेजिस्टेंस, पहला रेजिस्टेंस, दूसरा, तीसरा, तो हमें बाय करके चलना है 508 के ऊपर, ठीक है। तो बाय अबव 508, एसएल क्या रहेगा 505 का, टारगेट वन क्या रहेगा 514 का, टारगेट सेकंड क्या रहेगा 519 का। ये दो टारगेट रहेगा मैरिको में। I hope आप समझ चुके हैं इसका लॉजिक, ठीक है। तो जैसे ये कंटिन्यूशन पैटर्न टूटेगा, रैली आने वाली है। और प्लीज आप इसमें अपने अपना analysis जरूर पुट करिए, ऐसे मत बाय कर लीजिएगा रैंडम, ठीक है। जानते हैं सेकंड stock, सेकंड stock है जस्ट डायल। जस्ट डायल आज हमने आपको दिया था टेलीग्राम में, बहुत धांसू चला, बहुत भयंकर, ठीक है। और हमने आपको इसको दिया है यूट्यूब पे स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी, ठीक है। I hope आप अभी प्रॉफिट आप होल्ड किए होंगे, अभी ये बहुत ऊपर जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। आ जाओ, देखो मैं आपको समझाता हूँ। देखो इसने क्या किया, ब्रेकआउट दे दिया है, ठीक है। ये ब्रेकआउट दे दिया है और इसका ही ब्रेकआउट दे दिया, राइट। दोस्तों देखो अब क्या करके आपको चलना है, बाय करके चलना है, ठीक है, बाय ऑन डिप। मान लीजिए अब, अब कल के डेट में आराम से अगर ये डिप मिलता है वन थाउजेंड फिफ्टीन तक का, तो आपको बाय करके चलना है, ठीक है। तो बाय ऑन डिप की रणनीति लगानी है 1015 के ऊपर, ठीक है। कितना, 1015 के ऊपर, ठीक है। एसएल क्या रहेगा, 1010 का आपका एसएल रहेगा। जो आपका टारगेट वन रहेगा वो रहेगा 1025 का, सेकंड टारगेट वुड बी 1035 का। ये दो टारगेट रहेंगे आपके जस्ट डायल में। गॉट it दोस्तों। तो ये रहेगा कल की रणनीति, ठीक है। और देखो डेली के चार्ट पे एक परफेक्ट क्या बन चुका है, आपको मैं आपको शो करता हूँ। देखो परफेक्ट एक डेली, डेली के चार्ट पे एक बुलिश हैमर, सॉरी बुलिश एक कैंडल बन चुका है। और इससे पहले देखो एक बुलिश हैमर कैंडल बना था, ठीक है। तो I hope मेरी बातों को समझ रहे हैं आप। इसको कल बाय कर, बाय करके चलना है। ध्यान रखिएगा जब ये लेवल, जब ये लेवल के नीचे खुले तो आपको छेड़ना नहीं है। जान, जान चुके हैं अपने सेकंड stock, जानते हैं अपने लास्ट stock को। लास्ट stock जाना उससे पहले अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं आप जाकर जुड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम आपको बहुत सारे ट्रेड देते रहते हैं लाइव मार्केट में, और इन प्रकार, इस प्रकार के ट्रेड के लिए दुनिया पैसा लेती है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने खुलते ही देखो, पहली बात अदानी के ग्रुप में कल भयंकर खराब न्यूज आई थी, आज 50 पॉइंट ऊपर खुला था अदानी एंटरप्राइजेस का stock. मैंने बोला इसके नीचे सेल कर दो 15-35 के नीचे, या देखा आपने माइनस में गया था 20 रुपये। हमको बहुत बढ़िया रिटर्न हमको देखने को मिला अदानी एंटरप्राइजेस में। हमने आपको नेक्स्ट ट्रेड क्या दिया था दोस्तों, हमने आपको नेक्स्ट ट्रेड दिया था जस्ट डायल का। एक में हमारा हम थोड़ा लॉस में निकले थे, 2-4 रुपया लॉस में, ये, ये, ये आप देख सकते हैं बाय जस्ट डायल, ठीक है।
लेकिन आपको पता है मैंने फिर से दिया था, देखो जस्ट डायल, मैंने फिर से बोला कि आप बाय कर लो नौ बज के इक्यावन पे। देखिए मैं यहाँ मैंने क्या बोला, बाय जस्ट डायल अगेन, और ये जो भागा ना 1020 पे आके बंद हुआ। ये पावर है इस टेलीग्राम चैनल की, जाके जुड़ सकते हैं आप। और रूट मोबाइल मैंने आपको बाय, बाय के लिए दिया था, सारे टारगेट अचीव किए, ये पावर है, <laughs> ठीक है, ये पावर है Prabhat Trading Service की। तो ये सब अगर आपको ट्रेड लेने हैं आप जाकर जुड़ सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है जुड़ना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और हमने एक और ट्रेड दिया था, ये टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स का, नहीं चला, हम बीच में हमको निकलना पड़ा, ठीक है। तो ये है हमारे आज के ट्रेड। और रिलायंस और टाटा मोटर्स भी बहुत बढ़िया चले हमारे यूट्यूब के stock, ठीक है। अच्छा, एक stock नहीं चला, ICICI prudential life insurance उतना बढ़िया नहीं चला, ठीक है। जानते हैं लास्ट stock, लास्ट stock है एमजीएल। एमजीएल को बाय करके चलना है। देखो बेसिकली क्या हुआ है, एमजीएल ने ब्रेकआउट दे दिया है यह का, ठीक है, इसका, ठीक है, तो कल बाय करके चलना है। अच्छा, बाय ऐसे नहीं करके चलना, 10 मिनट के चार्ट पे आ जाओ। अब देखो, अब कल के डेट में क्या करके चलना है, क्या आपको ये रेजिस्टेंस बनते हुए दिख रखा है, ये कंटिन्यूशन पैटर्न बनते हुए दिख रखा है, ऑफकोर्स येस। अच्छा, तो ये इधर इधर, तो कल के डेट में अगर सस्टेन करता है 1270 का लेवल, तो बाय अबव करके चलना है 1270 का, ठीक है। एसएल क्या रहेगा 1266, um, का, एंड टारगेट मैं आपको अपडेट कर दूंगा आज, आ, आ, कल मार्केट खुलने से पहले। सो दोस्तों ये है हमारी आज की वीडियो। देखो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही होगी यार लाइक करना ना भूलें, ठीक है। हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, आप लाइक एम कंप्लीट ही नहीं करते, बताइए। लिटरली ये जब मैं आपको चीज़ दे रहा हूँ, जाके देखो किसी और टेलीग्राम चैनल में जाके देखो, इतना कभी इतना कहीं और सपोर्ट नहीं मिलता, तो इसको सपोर्ट करिए। दोस्तों हम आपके लिए बहुत बहुत काम कर रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, बस हमें आपका सपोर्ट चाहिए, सहयोग चाहिए। कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए आज की वीडियो कैसी लगी। टिल then मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार और जय हिंद आप सभी को।